बेहनो अजे आपने साहतीन सिद्धान्तो भाग एक मा ललित कला विशना केटलक साहतीय मिमन्सको ना आउतरनों नी वाद करी अने एज मुद्धा मा ललित अने ललित एतर कला वचेनो पेद अने ललित कलाव मा साहतीय कला नी विशिष्टता आ मुद्धा हो पर आपड़े हागर वत्सू तो आजे आपड़े जे ललित कलाव विशे जे कला मिमन्सको ये पोताना आउतरनों एटले के कला विशे नी जे वाद करी छे एनी चर्चा आपने आग्र उधार ये कले छेले आपने टोल्स्टोय जे आपना जीवन वादी कला चिन्तक छे एमनी आपने वाद करी हती आजे आपना जी एले के गुजराती भाषाना कवी के जेमनो नाम उमाशंकर जोशी एमने कला विशे जे कहियो छे ते सम्म सम्वेदन एम कहे छे कला कलानू कारियो सम्म सम्वेदन एटले टोल्स्टोय एनुसर कलानी प्रक्रिया एछे के पोताना रदयमा जागेलू सम्वेदन क्रिया रेखा रंग द्वनी सब्दरूप दुआरा अन्यना रदयमा संक्रांत करवू सम्वेदन नुँ संक्रमन करवू ते एज कला प्रवरूती छे तो उमा संक्र जोसी जे सम्म सम्वेदन नी वाद करे छे तो एमा पन एज वस्तु आपन जोवा मड़े छे के सम अटले सम्वेदन एटले एक प्रकरनी लागणियों जियारे कला विशे अपने कोई वस्तु जोता होए तियारे आपने भाव माँ पावक ना भाव माँ अन्य जे कला कृती रचनार छे एज बनेना सम्वेदन नुँ छे वे समान जियार थाए तो कला नो कारिया छे उतक्रुष्ट कोटिये पहुचेलू कहवाए ले आरे ते आपने अगड़ वद्ये तो क्रोंचे जे कला मिमान सक्छे ए अभिव्यक्ती वादे दास्निक विचार थारा थार आवे छे अने कला विशे एम नो अउत्रणे छे के मनोगत अभिव्यक्ती ये क्रोंचे मनोगत अभिव्यक्ती मा माने छे मनोगत अभिव्यक्ती वाद ने इस्वीकार थे एले क्रोंचे पछे अपने रविद्ये ना टागोर अपना भारतिय शाहितिय मिमान सक्छ ए पन क्रोंचे ना कला मतने अनुमदन आपे छे एले विग्णान ना ग्रंथों मान जे विशे निरूपन होई कला क्रुतियों मान तो आत्मा अभिव्यक्ती जोईए कला नो मुख्य धियाई व्यक्तित्वनी अभिव्यक्ती छे ले आत्मा अभिव्यक्ती ए मुख्य काम कला नू छे सुक्ष्मा ने विवेचना आत्मक वस्तुनू निरूपन ने पन अंदर जे पड़ेलू छे आपणा आत्मा ने अंदर आपणा मन ने अंदर आपणी लाग्णियों ने अंदर ये जियर आपणा व्यक्त करिये छिये तो येने आपणा रविंद्र ना टागोर एक रोचे नी जेमज कहे छे के कला छे मात्र सुंदरिया निर्माण करवानू कारिया येननू थी पण सुंदरिया कला नू दिये न थी सातन छे येले टागोर सुंदरिया ना उपासक छे छे तेवो आगणवद्धी ने एम कहे छे के तेस बिल्डिंग अफ मैंस ट्रू वार्ड दा लिविंग वार्ड अन ट्रूथ अन ब्यूटी is the function of heart ले टागोर सत्यम, सीवम, सुंदरम ना आरातक कला कार छे ए अपड़े जोई हना आवे पछि काल मार्क्स, ये अर्ष सास्त्री, समाजवादी अर्ष सास्त्री काल मार्क्स ये मशने पण कला कार वी से वात करे छे आमा ए चेत्नाने सामाज़्िक संपत्थी के समाजनी चेतनानी बक्षिस माने छे मार्क्स थी आगरवती तो अपड़ा गांधी जी ये पुर्ण एक सारा मिमान सक्छे गांधी जी नू कला विशे नू यमनू मन्तविय जीवन सव कला थी अधकू छे गांधी जी ने मन कला नू मुलिय एक जीवन ने केटले अंसे उच बनावे छे ते परज अतू कला छे मानव जीवन ने उच ताना शिखर तरफ ना लई जै तो कला नू कारिय छे गांधी जी नमते एक बिन वायादार छे साचू जीवन जीवानी जे ब्धत पधती कला आपे तो ये उत्तम कला कार कला मा तेमने दरिद्र नारायन नी उपासना सुच वीज आरिते गांधी जी पछे अपड़े जब वात करिये कला चिंतकों ने अंदर बे मत छे धरावे छेमा कला मौलिकता युक्त अनुकुरूती छे कला मौलिकता युक्त अनुकुरूती छे कला ने अनुकुरूती के प्रतिकुरूती माननार कला चिंतकों नाज मत छे येमा बिजा मत ने कला कल्पना सुचक आदर्स ये नी अनुकुरूती छे तो आरी ते अनुकुरूती वादियो आदर्स वादियो छे कला ने प्रकुरूती नी के कल्पनात्मक आदर्स नी प्रति नी थी के अनुकुरूती मात्र कहिये तेम चाले तेम न थी कला मा इथी कहिक विशेश होई छे अनुकराण तो मरण जनीवडे मात्र अनुकराण कलाणे अंदर ये मृत्य समान छे ले आ वाद छे ये अपने डुरूसी के हईवदन जै आलेखन कलाकार करे छे येमा आवस्तु आपन देखाये छे अनुकराण कलाकार करे छे तियर तेमा कलाकार नो आंतर मौलिक अभीनेव उन्ण में सावेच छे अने आवस्तु आपने कलाकारे पोतानी कलामा मौलिक ता नो ओप आपी अने कलाकार चंद्र प्रकृती ना चंद्र थेके एक जुदो जहो आनो कलाकार नी प्रतिकृती अनुकृती मा एक जयतनी और निर्वच्य नियम मौलिक ता होए छे मौलिक ता एटले पोतानी अंदर थी उद्ववेली अनुपूती यमा बिजय कोईनु योगदान ना होए पन पोताना आत्मा मा थी उद्ववेली वाद जो अनुकृती मा पन पाचु यह उँछे के कला दुवारा कलाकार ने आनन्द आवे तोज भावक न आनन्द थाए कलानो आनन्द एतो नौ सर्जन आनन्द छे पावन पन नौ सर्जन ना परिचे थी आननन्द ने अनुपूती बने छे कलाने आकृती केशो तोई मौलिक ता युक्त ती सर्जना तमक अनुकृती केवी पडशे युक्त अनुकृती बिजो एक अउत्रण युँछे के कला कलाकारनो आंतर उन्मेश छे आंतर उन्मेश इले अंदर नी जे आपड़ वात करीती अंदर ती जे कई उदभवे छे ये उदभव एतले के कलाकारना चित्त माजे कही थाय छे कैंक नव प्रगटे छे कैंक नव उगे छे अने एनो आश्वात नो विशे बनावा ए पावक समक्ष जे रज्यू करे छे अने ए रज्यू करिया विना कलाकारने चालतो पण न थी करण के मानसना मनमा उदभवेली लागणियोंने अभिव्यक्त करवीज पड़े छे तो आने कलाकारना अंतर उनमेश ए छे एम पण केवा मावे छे तियर पछे अपड़ा अगडवती है तो कला अभिव्यक्ती छे ए वाद पण अपड़े जोई यह माँ जाजो मतविदन थी तमाम कला मिमानसको अभिव्यक्ती ने वाद ने अपड़े छे के कला छे ए अभिव्यक्ती छे आत्मभावने अभिव्यक्ती कितला कलाकार समेदने ने सफ़ड अभिव्यक्ती तो किटला कला आछे इस सिध्व अभीव्यक्त निवाद करें चे क्रोचे ये जैम कला ने स्वयम ग्नाण नी अभीव्यक्त कहीं छे ये बुती नहीं कलपनाना श्वयम शफूरण थी जे अभीव्यक्त थाए चे ते कला ये वो क्रोचे नमोत आपड़े जो यह हतो तेर पछे आगणवतिये एक अउत्रण छे कला सौंदर्यात्मक अपिव्यक्ती छे। कला छे एस सौंदर्यात्मक अपिव्यक्ती छे। जगतमा घणू अपिद्र कुच्सित छे। कुच्च्चित छे। फिशिदले घराप। पन तेई कला मा आवे तेरे कलात्मक सोंदर्यातारान करीने आवे छे। चीतरी चडे तेवी बाबत कावियामा बिपस्त रस बनेने आवे छे। जिवन ना जे अभद्र होए ते ये कला मा सुभद्र बने छे। कला नो पारोश स्पर्ष और सुन्दर ने सुन्दर बनावे छे। इटले कला छे सौंदरियात्मक अफिव्यक्ति छे। इथे आगडवती तो कला मटे ना जे बे मुख्य धर्मों छे ए सौंदर्य औने आनंद ये बे कला ना धर्मों छे जे आपणे आगड कला मिमन सकोन आपी प्रायों मा सुंदर्ता औने आनंद नी अनुपुती नी वात आपणे करी येज वात छे ए आमा आपणे बतावानों प्रेत्न छे के सत्य नी सुंदर औने आनंद जनक अनुपुती येटल कला है आनंद नुप परिणाम ना आपए ते कला नहीं पन कलानों आनंद पावतिक दुन्यवी नथी होतों आत्यात्मिक अलोव की कोई छे लाख रूप्य नी लोटरी लागवति जे आनंद थाई तेना करता चड़िया तो आनंद शांकुतल ना संसपर्ष थी थाई सर्जक ना आनंद मा थी कला कृती जन में छे पावक ने आनंद नी अनुपुती करावे छे कला नो व्यापार आनंद यात्रा छे सर्जक ने सर्जक नो आनंद पावक ने पावन नो आनंद विवेचक ने विवेचन नो आनंद इल्ले अत्रणे त्रण सर्जक पावक अने विवेचक ये ज्यारे कोई साहित्य कला मा थे आनंद प्राप्त करे तो आपड़े समझवुजुई के कला छे येनों कारियों छे तियां पूर्ण थाए छे इले निरती शे आनंद कला ए निरती शे आनंद आपे छे तेना मटे कला ए ठिंक्स अफ ब्यूटी छे तेमाच ने तेथी जो आगळवतियत ए जोई फोर एवर ये जे विदान छे ए किट्स करें आपड़ा दे मनो मिमान सक्छे आपड़ा पास्चातियों साहितियों मिमान सक्ट किट्स एमने ए वात आपड़ी सामें मुकी छे अवे पच्छी आगळवतिये तो कला ए जीवननी संपुर्ण स्वीकरूती छे कला जीवन थे विमोख नथी ते जीवन थी भागती नथी जीवनने रशपुर्ण रिते स्वीकारे छे कला ने खातर कला माननारा किटलाक जीवननी परवा नथी करता अतवा जीवनने गोण स्थान आपे छे पन कला जीवन माथी वस्तु लई आवे छे जीवनत मानवने स्पर्षवा प्रयत्न करे छे जीवनत अभिव्यक्ति साथे छे पछी जीवनती दूर क्यम रही सके कला जीवननों दर्शन करावे छे जीवन प्रत्यनी द्रश्टि स्पस्ट करे छे मानवने जीवन जीवा दर्शन के शम्यक मार्क दर्शन आपे छे इतलु ज नहीं सास्त्र न इतियास करता सारीरीते आनन्द पुर्वक जीवन जीवा नी समझ आन्बे छे तो आ जिवनने रशपूर्ण स्वीकृती ये पूर्ण कला नो एक पागत छे किटलाक मिमन सकोई हम कहियो चे के कला कला कारना आत्मानी अम्रूत कला छे आत्माना सत चित ने आनन्द जेम रविंदर नात्त टागोरे आपन न कहियो तू कि सत्यम सीवम सुंदरम ये ज़िते आहे पुन आपने सत चित अनन्द ये त्रोन धर्मों कलामा देखाये छे कला आ जगत माझे अस्तित्व धरावे छे के होयस केखें छे तेवा सत नूर नेरूपन करे छे कलाकार जीवन जगतना सत साथे चितनी चेतना ने संक्रांत करे छे सत साथे चितनो सयोग थाई छे जीवनना सत साथे चित साथे कलाकार नी चेतना संपर्कमा आवे छे अने कलाकारनों चित विश्व चेतना साथे तादात्मेनों अनुपोव करावे छे कला जीवनना सत्यने चैतन्यों अने आनंदने अभिवियक्त करे छे ये बात आपना स्री अर्विंद एमने कला सर्जननी जे वात करी छे ये आतियात्मिक सक्तिना स्त्रोत समानता आतियात्मिक सक्तिनों एनामा एने निपात जोयो छे तो कलानों सर्जनन ज नहीं तेनु पावन अने चित संदर्पने स्वयम स्फूर्णात्मक प्रवरुती तरीके घटावे छे हवे अपने कलाना केटला काउतरनों कला मिमान सकुना अभीप्राय येमनी जे चर्चा करी तियर पछी आपनों मुदो छे के कला उनु वर्गी करन ललित अने ललिते तर कला वचे नो पेद कला इतले सुँ ये समझिया पछी आपने ललित अने ललिते तर कला वचे ना पेद विशे आपने खेयालावे जेम आपड़े जे कला मिमनसको हता साहिती मिमनसको कला के क्रोचे ना मते स्वयम स्पुरुनात्मक मनोगत अभिव्यक्ती छे आरिते जे बता पोत पोत ने वाद करे छे एमा क्रोचे छे पोता ने रिते कलावन वर्गे करण छे एम मात्र वियावारिक प्रवर्ती छे एम कहे छे कलाहाकार पोताना आंत्रिक अनो भूतिनी अभिव्यक्ति माटे क्यों माध्यम पसंद करे छे तेने आतारे कलाना विपाजन छे सक्यों बने तो जे आपने वाद करी ललित अन ललित अतर कलाओ इले ललित ने आपने वाद करी ललित अतर एटले उप्यों की कलाओ आ बे वस्तो विशे आपड़े समझिये के व्यवारिक द्रस्टिये कलाना बे सामानिय वर्ग पाड़ेला छे एक ललित कलाओ और बीजी ललित एतर ललित एतर एटले ललित थी इतर के जे कलाओ मात्र और मात्र आनन्दाफवानू रदैनी उर्मियोंने जागरूत करवानू कारिय करें छे बद ललित कलाओ आने उपयोगी कलाओ आवि रिते आपड़ा जिवन ने इंदर जे उपयोग मा आवे छे एवी कलाओ उप्योगी कला उने जुदी तार्वी नाखवी ए ललित कला ने समझवा बहु जरुन्नू छे उप्योगी कला उने कला सब्दना साचा अर्थमा कला केवी न जो ये पुन वियोवार मां तो अब्रजी पेला वाद करितिक रांदवा निकडा छे मोची काम निकडा छे सिववा निकडा छे परत गुधर निकडा छे ता आ बतिकला उप्योगी छे अने तियां उप्योगी कारीगरों के उद्धियोक माटे कला सब्द वप्रायों छे तिये कडाओ जिवन नी उप्योगी वस्तुव बनावे छे तेथी उप्योगी कड़ाओ के होवाई छे आ उप्योगी कड़ा मां साहित्य लालित्य के सौंदेरी नी अनिवारियता न थे जोके उप्योगी कड़ा मां पन लालित्य जोवा मड़े छे पन उप्योगी ता मुख्ये छे मोजली सुन्दर छे के केम ते पूछी जोवानू पहला जोवानू ये छे के मोजली छे आपड़ा पगमा डंख मारे छे डंखिया करे छे आपड़ने कियाई बीन अनू कुर्ता नो एसा अस्करावे छे को ये सुन्दर लिमपन करेलू होए तो ये पातिकर जेव होई सके छे पन तिया लालित्य नी अपिक्षान ना संतोश आए तो येनो कोई वांतो नहीं आपने तो लेंपुर्णनों काम धव जोई ये आ उप्योगी कड़ाओ थी साहित्य, संगीत, चीत्र वगेरे वधू कलात्मक होई ये ललित्कलाओ कावाई थे ललित्कलामा लालित्य, सांदर्य रसिकता, आनंद प्रुद्ता ये पता येनों धर्मों मुख्य थे सौंदर्य बोध के आनंददान एज ललित कलानों मुख्य तर्म अने उपयोग छे जीवरने सुख्षुम जरूरियात के उपयोगीता ललित कला पुरी पाड़े छे स्थूड उपयोगीता उपयोगी कलावों पुरी पाड़े छे कला विशे जे उत्सा पुर्वक उल्लास पुर्वक के हुआए छे ते ललित कला ने लागू पड़ा छे इल्ले साहित्य, संगीत, चित्र, शिल्प अने स्थापत्य ए पांच प्रमुख ललित कलाओ छे अप्रें थे सिवाय ने जे कलाओ छे ए कलाओ बत्य इतर कलाओ मा, ललित थी थोड़ी अलग कलाओ मा जेने आप्रें उपयोगी कलाओ तरीके वात करी ए उपयोगी कलाओ मा एबत्य वस्तुवनों समावेश थाई छे अवे आपने पास्षातिय मत्प्रमाने प्रचलित ने बवहुमानिया यले ललित ने उप्यगी कलाओ आ प्रकारनों वर्गीकरण जो अमडे छे तेमा तेम छता बिजा वर्गीकरणना प्रेत्न थेया छे ते नोंदवा जोई कलानी सिद्धिना आथार पर कलाओना बे वर्ग पाड़वा माविया छे एक प्राकृतिक कला प्राकृतिक कला एविछे एव प्राकृतिक दहत छे इतले के मनस ने जे प्रतिपा सिद्ध के जन्म सिद्ध प्राप्त थाए छे ते बद्धी कलाओने ललित कलाओ मां समावानों प्रहत्न करियो छे इले आपने जे ललित कलाओने अंदर जे पांच कलाओने बात करेती तो साहित्य छे ये आपने माने लेक काविया बनावबू होए कावियाने रचना करवी होए कावियानों सर्जन करवबू होए तो गम्य तेटला प्रहत्न करो तो पन काविया उद्ध पवेज नहीं येना माटे तो जन्म सिद्ध प्रतिभा ये प्राप्त थैले होए तो आपने पछी आगण वधी सक्किये तब संगीत, चित्र, सिल्प अने स्थापतिया आपति कलाओ छे प्राकृतिक कलाओ माँ येनों समय समावेश करेलो छे कि जेने मूर जो अपड़ जोई तो ये मानवने जन्म सिद्ध हतिकार प्राप्त थैयो होए येनी अंदर ये प्रतिभा सिद्ध होए तो आवी कलाओ प्राकृतिक कला सोरे अने बीजी जे वात आपने करिये छे ये अनुभव सिद्ध कला है येले आपने जे उप्योगी कलाओ ने वात करता था कि जे कला अनुभव के ग्नान थी मेड़वी सकाय छे ते उप्योगी कलाओ कोई सीमन काम करता हो या ना आपने तियां बेठे बेठा जोता हो ये तो ये नी पासे थी आपने ये वस्तों सिखी सकिये अनि ये ना करता पने आपने आगर बती सकिये जेम द्रोणाचारिये पासे बड़ा जे राजकुमार जे विद्या प्राप्त करता हो येमा एक लव्य छे ए धियरे तेमनी पासे जाये छे अने द्रोणाचारिये ना पाले छे पुछी ए पुत्लू बनावी अने आगर बती अने बाण विद्यानी कला जे प्राप्त करे छे आपने जोयू छे तो आवी रिते अनुभौव सिद्ध कला छे अनुभौव थी अने ग्नान थी मेड़ भी सकाये छे कलाओना स्वभावने आधारे पन बे वर्गो आपड़ पाड़ी सकीए इमां सामनिय कलाओ एटले के खास करे ने उपीगी कलाओ अने बिजो सांस्कृतिक कलाओ जे मां ललित कलाओनों समाय विस्थाए छे एको पास्चात्य पस्चिम वादी कला मिमान सक्छे हेगल हेगले कलाना त्राण वर्गो पाड़िया छे प्रतिक वादी, प्रशिष्ट अने रंग दर्शी हेगलनों कला सिथांत तेना द्वंद्व वादी प्रक्रिया ना दर्शन पर रचाएलो छे हेगल आपने प्रतिक वादी अटले सिंबोलिक, प्रशिष्ट अटले क्लासिकल अने रंग दर्शी एले रॉमेंटिक येवाजे वर्ग पाड़ी अना अपने समझावे छे के प्रतिक वादी कलाव माँ भाव अने पहुतिक आकरुते ने अनुकुर्ता सताती न थी जेम के प्राचिन देव देवियों ने मुर्तियों भाव ने और शफ़र अभिव्यक्तियों छे प्रोशिष्ट कलामा बाहिय आकरुते अने अन्तर अनुभुती मां सामन जशियों छे दाखला तरीके ग्रिक देवी देवतावनी प्रतिमाव हवे रंगदर्शी एडले रोमेंटिक कलानी जव वाद करिये तो रंगदर्शी कलामा प्राव आभुतिक रूप धारण करे छे ने शारिडिक आकरुती छोडी देछे एडले एगले कलाना ललित कलाना पांच वर्गो पाडिया छे हमने जया अपड़े अगड़ वाद करे ती एज वाद एबने वास्तो वास्तो कला इले के स्थापतिया बीजी सिल्प कला इले मुर्ति कला त्रीजी चित्र कला चोथे संगित कला और पांच में काव्य कला अटले तमाम प्रकारना साहित यानि वाद आपड़ने करीज है तो अल ललित कला अने ललित एतर कला ना जे हेगल ना सित्तांत प्रमाने आपड़े आगड़ वती है तो आपड़ने बे कलाओ ललित अने ललित एतर कलाओ प्राप्त थाये छे ललित कलाओ नुँ एक बिजे वर्गी करन पण हेगल जाप्यू छे के आँखनी कलाओ एटले चाक्षूश चा चक्षूश यहला आँखनी कलाओ एमा त्रण कलाओ एमने मुकी छे स्थापत्य सिल्प अने चित्र आ त्रणे त्रण कलाओ ने आपड़े आँख थी जोई सकीये छी आँख थी मानी सकीये छी अने एनो अनुबावन करी सकाई छे अने आनो आस्रे छे मुर्त छे मुर्त पदार छे बीजी जे वाद करे छे एक कान निकलाओ जे सुरुत कलाओ छे कान निकलाओ शुरुत सांपड़ी ने संगीत ने साहितिया आ श्राविय कलाओ के जे कान थी स्रवन करी ने एनो आस्वाद लई सकाई साहितिया ना सब्दो लखाए छे ने वचाए छे तेटले अंसे ते आँखनी कलाओ बने खरी अरे ना ना सब्दो ना स्रामर्थी साहितिय क्रुती आश्वाद ये बने छे अने एमा आपड़ मन ए अगतिया नो भाग बजवे छे अले आपड़े अजे कला छे ललित अने ललित तर कला ने वाद पुर्ण करिये अवे आपड़े साहितिय कला ने जे विशिष्ट ता छे ए साहितिय कला ने विशिष्ट ताओ विशे आपड़े अवे बच्चिना वियाक्षियन मा एनी चर्चा आगण उतरिशु तो अहें आपनों कार्याच्छे पूर्णा करियां नमस्कार आउजो